Hello everyone, welcome back. मैं मधु और आज का टॉपिक है poem bullocky by Judith wright. इस पे मैं एक वीडियो ऑलरेडी बना चुकी हूँ, ये part-2 है। तो शुरू करते हैं stanza 4।
Then in his evening camp beneath the half light pillars of the trees he filled the steepled cone of night with shouted prayers and prophecies.
अब जैसे पहले के टाइम में ट्रैवल करते थे तो दिन दिन में ही ट्रैवल कर लेते थे और रात होते होते कैंप लगा लेते थे। और कैंप कहाँ है? पेड़ के नीचे है, जहाँ पे हाफ लाइट पिलर्स हैं। हाफ लाइट पिलर्स का क्या मतलब है कि इधर उधर से थोड़ी बहुत रोशनी आ रही है, पर मून लाइट भी हो सकती है, ठीक है। हमारे जैसे मॉडर्न फैसिलिटीज़ तो है नहीं उनके पास, तो जो मिल जाता है उसी से काम चला रहे हैं। स्टीपल्ड कोन ये यहाँ पे रेफरेंस है चर्च के लिए। bullocky या पाइनर्स वो हार्ड वर्कर हैं, वो हार्ड वर्किंग के साथ साथ भगवान पे भी विश्वास रखते हैं। अब जैसे सोने से पहले भगवान को याद कर लिया, prophecies, shouted prayer and prophecies से मतलब है भगवान को याद करना। Stanza 5, while past the camp fire's crimson ring the star struck darkness cupped him round and centuries of cattle bells rang with their sweet uneasy sound. Crimson मतलब गहरा लाल। अब सपोज करो कोई सिनेरियो है जहाँ पे कैंप फायर लगाया है, तो जहाँ पे कैंप फायर है, जहाँ पे आग जल रही है, वहाँ पे उजाला है, पर उसके जो सपोज अगर कोई जंगल है तो उसके आसपास तो अंधेरा ही रहेगा ना, वैसा ही कुछ सिनेरियो है यहाँ पे। और कैटल बेल्स ये मवेशियों के लिए यूज़ किया गया है, जो उनके अगर जैसे सपोज किसी मवेशी के गले में जैसे बेल जैसा बांध देते हैं वैसा कुछ, कि उन मवेशियों को ढूंढने में आसानी हो। यही सब यहाँ पे लैंडस्केप डिस्क्राइब किया गया है। Stanza 6, grass is across the wagon tracks and plough strikes bone beneath the grass and vineyards cover all the slopes where the dead teams were used to pass. Vineyards मतलब अंगूर के बाग। अब वो टाइम चला गया है जब वहाँ पे पहले जो उनके वैगन ट्रैक्स थे, मतलब जो bullocky या पाइनर्स जो वहाँ पे चलते थे, वो जो ट्रैक्स थे वहाँ पे अब घास उग गई है, मतलब उनके जो पद चिन्ह थे वहाँ पे अब घास उग गई है, अंगूर के खेत है अब वहाँ पे, पर अभी भी वहाँ कुछ दफन है। क्या? हड्डी। अब जैसे खेत में अगर हल चलाने जा रहे हैं तो उनकी हड्डी उस जमीन के अंदर से उनको लग रही है, मतलब किसी चीज पे स्ट्राइक हो रही है हड्डी। इस बात को और डिटेल में नेक्स्ट स्टैंजा में बताया गया है। Stanza 7, O vine grow close upon that bone and hold it with your rooted hand, and prophet Moses feeds the grape and fruitful is the promised land. अब पोएटेस लिखती हैं, मतलब, मतलब जो बेले हैं उनसे कहती हैं कि जो अपनी जड़ें हैं उनको जमीन में कसकर पकड़ के रखो, मतलब उसको जो हड्डियां हैं उनको भी बांध के रखो प्रॉफिट मोसेस से मतलब है जो वैल्यूज़ वाले लोग हैं। यहाँ पे हड्डियों से जो मतलब है वो वैल्यूज़ से है कि जो पुराने कि जो पुराने लोगों की वैल्यूज़ हैं उनको हमें समझना चाहिए, उनको हमें फॉलो करना चाहिए। अगर हम प्रॉपरली अच्छी चीज़ों को फॉलो करते हैं तो हमें एक प्रॉमिस्ड लैंड मिलता है, मतलब हमें एक ऐसी कंट्री मिलती है जो अच्छी है। ओके, तो ये वीडियो यहीं पे कंप्लीट हो गया। अगर वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करो, फर्स्ट टाइम हो तो चैनल सब्सक्राइब करो। Thanks for watching, see you next time, bye bye.